हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, कैम्स कैम्स का स्टॉक लगातार गिर रहा है, ठीक है, लगातार गिर रहा है। बस एक रिटेल इन्वेस्टर के मन में यही आ रहा है कि मैं इसमें से एग्जिट कर दूं। क्या कर दूं? एग्जिट कर दूं, लॉस बुक करके दूसरे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर दूं, ठीक है। सेकंड थिंग ये आ रही है, ठीक है, कि मैं यहाँ से पूरा माल मेरा बेच दूं और जो भी प्रॉफिट है मुझे वो निकल जाऊं। क्यों? क्योंकि लगातार स्टॉक गिर रहा है। मैं पहले अच्छे खासे प्रॉफिट में था, लेकिन अब मैं एकदम नॉर्मल प्रॉफिट में आ गया हूं, तो मुझे डर लग रहा है। मतलब ऐसा भर भर के कमेंट, पर्सनली मैसेज, इंस्टाग्राम पे मैसेज हमें देखने को मिल रहे हैं। तो कुछ दोस्तों टेक्निकल और कुछ फंडामेंटल रीज़न लाया हूँ कि अगर आप इन चीज़ों को देखोगे, ठीक है, तो ये जो आप लोगों के डिसीजन पेंडिंग में है वो यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। अगर एग्जिट करना है तो आप फिर एग्जिट कर लीजिएगा, अगर आपको यहाँ से बाय करना है तो आप बाय कर लीजिएगा, ठीक है। या मान लीजिए प्रॉफिट बुक करना है तो प्रॉफिट बुक कर सकते हो। ये सभी चीज़ आप लोगों को यहाँ पर क्लियर होते देखने को मिलेगी। तो चलिए फटाफट से जानते हैं जो टेक्निकल फंडामेंटल रीज़न है। उससे पहले मैं बोलूँगा नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आप लोगों के लिए Profit guru की क्लास चैनल का लिंक दिया है, जाइए फटाफट से उस चैनल को विजिट करिए, सब्सक्राइब करिए, क्योंकि वहाँ पर डेली बेसिस पे बेहतरीन इंट्राडे के टिप्स वाले वीडियो आप लोगों तक लाए जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले देखिए कुछ न्यूज़ है, हम उसको फॉलो करते हैं। तो यहाँ पर देखिए लाइव मिंट की साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लाया हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर बड़े-बड़े अक्षरों में लिखा है I I F L private equity hits big return with 50 M M CAMS exit. मतलब दोस्तों काफ़ी बड़ा प्रॉफिट बुक किया है किसने, I I F L private equity ने, ठीक है, जिसका वैल्यू मैं नीचे आप लोगों को बताने वाला हूं। अब देखिए ये जब इन्वेस्टमेंट करने आते हैं ना दोस्तों, तो इनका क्राइटेरिया फिक्स रहता है, क्योंकि इनको पहले से पता रहता है कि कौन सी कंपनी मार्केट में कैसा प्रदर्शन करने वाली है। अब कैम्स आईपीओ में धमाकेदार रिटर्न, ठीक है, इसने जब तक अपना बावन बिग का हाई लगाया जब तक धमाकेदार रिटर्न। तो अभी परेशानी आप लोगों को क्यों हो रही है अगर स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग भी आ गई है तो? क्यों? क्योंकि कुछ लॉकिंग पीरियड भी रहता है, ठीक है, कुछ बड़े इन्वेस्टर का लॉकिंग पीरियड भी रहता है एक साल से लेके दोस्तों लगभग तीन साल तक के बीच में। अभी आप लोगों ने देखा होगा 29 सितंबर के दिन ये मार्केट में लिस्ट हुआ था लास्ट ईयर, और अभी उसको एक साल होते देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली जो भी इन्वेस्टर का एक साल हुआ होगा वो प्रॉफिट बुक करके निकल रहा है। मान लीजिए उनका टारगेट आ गया होगा तो वो प्रॉफिट बुक करके निकल रहे हैं। क्यों निकल रहे हैं दोस्तों? क्योंकि इनको दोस्तों कहीं दूसरा नया स्टार्टअप दिख रहा होगा, वो वहां पर जाके इन्वेस्टमेंट करेंगे, ठीक है। वहां पर इन्वेस्टमेंट करेंगे तो क्या होगा, वहां पर वो अच्छा रिटर्न निकालेंगे, थोड़े दिन वो वहां से निकल के कोई दूसरी जगह इन्वेस्टमेंट करेंगे। इनका ये चलता रहता है, आज यहाँ पर बैठे हैं तो कल और कहीं पर जाके बैठेंगे। लेकिन दोस्तों ये हमारे जैसे नहीं होते लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट करने के लिए। अब हम लॉन्ग टर्म देखिए, कैम्स एक ऐसी बिगेस्ट दोस्तों लार्जेस्ट मार्केट कैप वाली कंपनी है इसकी इंडस्ट्री में, जो आप लोगों को दोस्तों जानना चाहिए इस चीज़ के बारे में कि ये सब सत्तर परसेंट तक का मार्केट कैप लेके बैठी हुई दोस्तों, सत्तर परसेंट तक का लोकल मार्केट में, ठीक है। इसके कंपैरिजन में कंपनी मार्केट में लिस्ट ही नहीं है, तो आप देख सकते हो इसको पूरा मोमेंटम तो जोरदार मिलेगा। अब देखिए ये जो अपडेट है आज मॉर्निंग का है, ठीक है, आप देख सकते हो। नीचे देखेंगे हम तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा लगभग उसका जो सेलिंग प्राइस है कितने का हुआ है कैम्स के तरफ से। तो आप देख सकते हो जैसे कि जो I I F L private equity जो कंपनी है, ठीक है, investment in mutual fund transfer, ठीक है, जो कंपनी है एक एज कंप्यू-, computer edge management service limited, जिसे हम कैम्स के नाम से जानते हैं, 50 मिलियन मतलब दोस्तों तीन सौ तिरपन करोड़ का यहाँ पर पोजीशन क्या हुआ है, सेल किया गया है। तो हमारे लिए दोस्तों एक ये प्रकार से नेगेटिव न्यूज़ है। लेकिन दोस्तों अब देखिए इतना मार्केट खुला है इनका, तो यहाँ पर कोई दूसरा इन्वेस्टर भी आएगा इन्वेस्टमेंट करने। अगर आप इन्वेस्टमेंट का इनका जब शेयर होल्डर पैटर्न उठा के देखेंगे, देखिए हम देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो computer edge management service limited, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ सबसे पहले मार्केट कैप की, तो यहाँ पर आप मार्केट कैप देखिए 15,305 करोड़ का देखने को मिल रहा है। ये जो पी अर्निंग रेशियो था ये हमें अस्सी तक जाते देखने को मिल रहा था, कितना, 80 तक। क्यों? क्योंकि एक हाई हो चुका था पी अर्निंग रेशियो, तभी स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग आया। और आज आप देख सकते हो ये कहाँ पर आके खड़ा हो गया है, ठीक है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय देख सकते हो सत्तावन दशमलव सात परसेंट, रिटर्न ऑन इक्विटी चौवालीस परसेंट। अब आप देख सकते हो इनका एक एम्प्लॉय इतना खतरनाक रिटर्न देता है, इनका एक इक्विटी इतना खतरनाक रिटर्न देता है, आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद बुक वैल्यू देखिए, बुक वैल्यू देने के बाद आप बावन बिक के हाई और बावन बिक के लो पे नजर डालिए, कुछ ना कुछ तो बड़ा अंदर खेल चल रहा था, वो खेल को पलटा गया, ठीक है। काफ़ी छोटे रिटेल इन्वेस्टर ऊपर से फंसाए गए, सबको काफ़ी परेशानी आ रही क्योंकि लगातार स्टॉक गिर रहा है, एक दिन गिरता, दो दिन गिरता, तीन दिन गिरता तो पता चलता, ठीक है, लेकिन कंटिन्यूसली ये गिरते जा रहा है। अब अगर आप देखेंगे तो जो इसका पी अर्निंग रेशियो, अब पी पे अगर मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पर पी रेशियो, ये देखिए ये पी रेशियो मैंने आप लोगों के सामने ओपन किया है, ठीक है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए पी अर्निंग रेशियो क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर टेस्ट करता हूँ तो यहाँ पर देखिए ये 80 के ऊपर जाते देखने को मिला था, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं इसको लगाता हूँ, नीचे देखिए, नीचे प्रॉपर तरीके से आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पर एकदम जो हाई लेवल, ये देखिए कहाँ चले गया था पी है दोस्तों अस्सी दशमलव आठ पे, ठीक है, अस्सी दशमलव आठ पे चले गया था कब, 16 जुलाई 2021 को। अब देखिए यहाँ से क्या था दोस्तों, ये टाइम फ्रेम क्या था जब इसका पी ये था छप्पन दशमलव आठ का 5 फरवरी, ठीक है, ये लेवल। उसके बाद आप इस लेवल को देखिए, इस लेवल को देखिए और इस लेवल को देखिए, मतलब रिजेक्शन, रिजेक्शन, सपोर्ट, सपोर्ट।
अब हम यहाँ पर क्या सोचेंगे, एक ही लेवल पे दोस्तों ये बार बार टेस्ट कर रहा है। मतलब दोस्तों यहाँ पर गिरावट के बाद रिकवरी, ठीक है, उसके बाद फिर थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग और फिर एक हायर लेवल, हायर लेवल से प्रॉफिट बुकिंग, ठीक है, फिर गिरावट, फिर बाइंग, फिर नीचे आया स्टॉक और फिर से ऊपर। अब मैंने दोस्तों जब हम टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस वीडियो हम हमारी Profit guru की क्लास चैनल पे प्रोवाइड करते हैं तो वहाँ पर आप लोगों को हरदम हर चीज़ बताते हैं, ठीक है, कि कभी भी मार्केट में इतनी बड़ी गिरावट अगर हो रही है, एक दिन में आपने अच्छी खासी गिरावट मार्केट में या किसी स्टॉक में देखी, ठीक है, तो वो रिकवरी एक बार में नहीं करेगा, वो इस प्रकार से ही करेगा। तो हमें यहाँ पर वही सेम कंडीशन देखने को मिल रही है। देखिए गिरावट काफ़ी बड़ी, यहाँ पर देखिए ये अब नीचे आया वापस और फिर रिवर्सल पैटर्न देगा थोड़ा सा, फिर प्रॉफिट बुकिंग होगी, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाके मोमेंटम देगा। तो मतलब इस प्रकार से आपको मोमेंटम मिलेगा। तो यहाँ पर मेरा बोलने का मतलब ये है कि ये एक बाइंग पोजीशन पे आकर खड़ा हो चुका है। ये दोस्तों पूरा टेक्निकल रीज़न है, ठीक है, टेक्निकल, ये पूरा टेक्निकल रीज़न है। बाकी कंपनी दोस्तों आपको 101% क्या 101% फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग मिलने वाली है, ठीक है। बहुत अच्छा बिजनेस है इसका दोस्तों, जो आगे इसको बहुत ग्रोथ दिला सकता है, क्योंकि म्यूचुअल फंड इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है दोस्तों, क्योंकि आज नॉर्मल व्यक्ति को टाइम नहीं है मार्केट में पैसा डालने का, मार्केट में दिमाग लगाने का। वो खाली क्या करता है, वो चलो ठीक है म्यूचुअल फंड का सहारा ले लेते हैं और उसके जरिए हम मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो दोस्तों जब ये म्यूचुअल फंड कस्टमर को सर्विस प्रोवाइड करता है, जो लार्ज मतलब जो सबसे हायर लेवल के म्यूचुअल फंड है उनको सर्विस प्रोवाइड करता है, तो दोस्तों डेफिनेटली इसका बिजनेस तो ग्रो हो गई होगा। मतलब एक ये बाइंग लेवल पे आके खड़ा हो चुका है, ये चीज़ को आप जरूर देखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर टेक्निकल रीज़न, उसके बाद आप देखिए कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो कंपनी के अंदर जो मोमेंटम है, इक्विटी का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो भी बहुत स्ट्रॉन्ग है, डिविडेंड देने का पे आउट वो भी बहुत अच्छा है, ठीक है। उसके साथ अगर आप कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट पे फोकस करोगे तो सितंबर 19 में देखिए पूरे क्वार्टर्स में कंपनी ने एक सौ चौंतीस चौंसठ करोड़ की सेल्स की थी। सितंबर 20 में आप देखिए, और अब जो सितंबर का रिजल्ट आएगा वो आपको लगभग 200 करोड़ के ऊपर सेल्स ले जाते देखेगा, यहाँ पर देखिए, ठीक है। उसी के साथ साथ अब यहाँ पर प्रॉफिट भी देखिए, प्रॉफिट भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। आठ रुपये सत्तर पैसे का ईपीएस था दोस्तों सितंबर 2019 में, वही ईपीएस सत्रह रुपये उन्नीस पैसे पे आ गया है। अगर इसका सालाना तौर पे पूरा कंपेयर करें, सालाना तौर पे परफॉर्मेंस देखिए तो देखिए मार्च 11 में 318 करोड़ की सेल्स थी, ठीक है, पूरे साल भर में। वही सेल्स कहाँ पहुंच गई दोस्तों, डबल हो गई, सीधी सीधी डबल हो गई 21 में, तो प्रॉफिट भी डबल हो गई। प्रॉफिट डबल नहीं हुआ, प्रॉफिट दोस्तों तीन गुना, तीन गुना बढ़ा है। देखिए बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, लेकिन यहाँ पर चौवालीस, मतलब चार गुना ईपीएस बना है तो चार गुना प्रॉफिट भी बढ़ा है। तो ये हमारे लिए बहुत शानदार रिटर्न है, आप यहाँ पर भी देख सकते हो। उसी के साथ साथ शेयर होल्डर रिटर्न, जिसमें मैं आप लोगों को इंटरेस्टिंग चीज़ दिखा रहा था, ये देखिए, ठीक है, सितंबर 2018 में प्रमोटर्स का क्या हिस्सा था, एफ I I बहुत तगड़ी तरीके से कंडीशन में अपना स्टेक लेके बैठे और हर क्वार्टर्स में स्टेक बढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो पहले देखते हैं F I I small world fund, मतलब वर्ल्ड फंड आप देखें हर क्वार्टर में अपना स्टेक बढ़ा रहा है, ठीक है, ये जो, ठीक है। इसके बाद अगर आप देखें तो ये वाले इन्वेस्टर भी मतलब इन्होंने चालू किया उसके बाद भी कंटिन्यूसली बढ़ाते जा रहे हैं, ठीक है। दुबई इन्वेस्टमेंट ये खाली एक सिंगल क्वार्टर में इन्वेस्टमेंट करके बैठा हुआ है, ठीक है। गोल्डमैन सैक्स की अगर मैं बात करता हूँ वो भी दोस्तों कंटिन्यूसली अपना स्टेक बढ़ा रहा है। तो ये बंदे कभी भी प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, इनका टारगेट आता है, इनका मन होता है, इनको नया स्टार्टअप दिखता है, ठीक है। डीआईआई की अगर मैं बात करता हूँ तो एसबीआई स्मॉल के फंड का अगर मैं बात करूँ तो देखिए ये भी खतरनाक इन्वेस्टमेंट करके बैठा है। एचडीएफसी बैंक ये भी बहुत खतरनाक इन्वेस्टमेंट करके रखा है। I I I I F L India private equity fund जो दोस्तों अभी आप लोगों के सामने मैंने दिखाया है, ठीक है, ये भी बहुत खतरनाक अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ाते जा रहा था और अब यहाँ पर पूरी तरीके से क्या कर दिया है, एग्जिट कर दिया है। एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस की मैं बात करता हूँ, आप देख सकते हो एकदम खतरनाक इन्वेस्टमेंट करके बैठा हुआ है। तो दोस्तों इनका प्रॉफिट बुक करने का कोई रीज़न नहीं रहता है, ठीक है, कोई रीज़न नहीं रहता कि स्टॉक में गिरावट हो रही है, इनका जो भी फंडा रहता है वो तुरंत होता है, इनको नया कुछ स्टार्टअप दिख रहा होगा वहाँ पर जाके इन्वेस्टमेंट कर देंगे। अब देखिए बिजनेस मॉडल देखते हैं इनका, तो यहाँ पर आप देखिए जो टेक्नोलॉजी इनका डिराइव है, ठीक है, financial infrastructure and service provider बहुत अच्छा और स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है। India largest registered and transfer age, ठीक है, जिसे हम आर टी ए बोलते हैं, ठीक है, जिसमें लगभग दोस्तों सत्तर परसेंट का ये मार्केट शेयर लेके बैठा हुआ है, सत्तर परसेंट का, ठीक है। अब देखिए service, service all top five mutual fund S and nine to nine of the fifteen largest mutual fund S one, nineteen year average, मतलब दोस्तों लगभग ये 19 साल से सर्विस प्रोवाइड कर रहा है। इनका जो रिलेशनशिप है, ठीक है, लास्ट जो मतलब 10 लार्जेस्ट म्यूचुअल फंड क्लाइंट है उनसे बहुत स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ डोमेस्टिक लेवल का इनका जो प्रोसेस है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, ठीक है, वो भी बहुत स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। पेन इंडिया फिजिकल नेटवर्क अगर बात करते हैं वो भी बहुत यूनिक देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद अगर आप इनका ट्रैक रिकॉर्ड उठा के देखोगे तो वो भी बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है, ठीक है। मैक्यूरी शेयर होल्डर वो भी बहुत अच्छा है, आप देखिए एच डी एफ सी और उसके बाद अगर आप देखेंगे H D F C bank, तो इस प्रकार का दोस्तों बहुत शानदार तरीके से इनका क्या देखने को मिल रहा है बिजनेस मॉडल। और आप अगर देखेंगे तो एक्सपीरियंस मैनेजमेंट टीम लगभग सत्ताईस साल से दोस्तों इस इंडस्ट्री में काम कर रही है। तो दोस्तों जो कैम्स है उसको हल्के में मत लीजिए। अब आप लोगों का यहाँ पर पूरा डाउट क्लियर हो गया होगा, आप कितने भी लॉस में होंगे, कितने भी प्रॉफिट में होंगे, एग्जिट नहीं करेंगे। और लॉस वाले व्यक्ति तो एवरेज मिला के चलिए। मैं बोल रहा हूँ दोस्तों इसकी बाइंग की अपॉर्चुनिटी आ गई है, कभी भी एक रिवर्सल दे सकता है और अच्छे स्ट्रॉन्ग मूव में आप लोगों को रिटर्न दे सकता है। चलिए स्टॉक का आज का परफॉर्मेंस देखते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो नाम से दिखता है दोस्तों computer edge management service limited, मतलब पूरा टेक्नोलॉजी बेसिस वाला काम करता है। आज भी लगभग पौने तीन परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है, ठीक है। इकतीस सौ पैंतीस रुपये पर स्टॉक क्या हुआ था, ओपन हुआ था। प्रीवियस क्लोज था दोस्तों इकतीस सौ चौंतीस रुपये, हाई लगाया बत्तीस सौ नौ रुपये। देखिए खतरनाक तरीके से इसने रिवर्सल दिया था, लेकिन फिर इसमें प्रॉफिट बुकिंग आ गया था। उसी के साथ साथ बावन बिक का ही बावन बिक का लो तो आप देख ही रहे हैं, ठीक है। उसके साथ अगर मैं ओवरऑल का परफॉर्मेंस दिखाता हूँ तो ओवरऑल के परफॉर्मेंस में आप यहाँ पर जब लगा के देखेंगे तो ये दायरे में आ गया, मतलब एक बाइंग लेवल के दायरे में आ चुका है, ठीक है। और जो स्टॉक लिस्ट हुआ था लगभग अगर देखें 20 अक्टूबर के लगभग, तो ये क्या हो गया दोस्तों आप लोगों को अभी तक खतरनाक रिटर्न दे रहा है। बाकी अगर बात करते हैं पाँच दिन, पाँच दिन में ग्यारह परसेंट गिरा है, ठीक है। एक महीने में तेईस परसेंट गिरा है, ठीक है। छः महीने में पैंसठ परसेंट भागा है। तो दोस्तों जो ये एक महीने में तेईस परसेंट गिरा है ना, इसको एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी मानो, ठीक है, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मानो कि स्टॉक इतना नीचे आ गया है। खरे परेशानी कंपनी में कुछ भी नहीं है, ठीक है। जो आप सोच रहे होंगे कि मैनेजमेंट में कुछ खराबी हो रही होगी, कंपनी के अंदर कुछ फ्रॉड चल रहा होगा जो डेली बेसिस पे गिर रहा है, अभी मार्केट में वो न्यूज़ नहीं आया है, बाद में आएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों, ठीक है। बस अपना माइंड सेट करके चलिए और दोस्तों पॉजिटिव वे में बैठे रहिए, क्योंकि Profit guru जो है ना दोस्तों आप लोगों को हरदम पॉजिटिव में ही रखता है। तो आपका यहाँ पर पूरा डाउट क्लियर हो गया होगा दोस्तों। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि दोस्तों ऐसे वीडियो हम डेली बेसिस पे आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो thank you दोस्तों।